Hello friends and dear students, आज का हमारा टॉपिक है Inorganic Pharmaceutical Chemistry के अंतर्गत sodium Thiosulphate. और इस वीडियो में हम लोग sodium Thiosulphate का मेथड ऑफ preparation, इसकी properties, assay और uses इत्यादि को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसके फॉर्मूला की, और उसके फॉर्मूला को देखने के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, इसका स्ट्रक्चर, जहां पर हम देख पाते हैं कि एक सल्फर जो है उसने तीन ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना रखे हैं, जहां पर एक ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड और दो ऑक्सीजन के साथ सिंगल बॉन्ड है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ रहा है, नेगेटिव चार्ज, जो कि न्यूट्रलाइज किया जा रहा है दो सोडियम के एटम्स के साथ। ठीक है, दोनों ऑक्सीजन एक एक सोडियम एटम के साथ रहेंगे, जबकि सल्फर ने ही एक और सल्फर के एटम के साथ डबल बॉन्ड बना करके भी है। तो ये जो सल्फर आपको दिखाई दे रहा है, इसकी वैलेंसी यहाँ पे कितनी दिखाई दे रही है, सिक्स, जबकि इस सल्फर के एटम की जो वैलेंसी है वो कितनी है, दो। तो वेरिएबल वैलेंसी होती है सल्फर में, वो हमको यहाँ पे देखने को भी मिल रही है। तो अगर हम लोग इसी से इसका फॉर्मूला निकालें तो हम निकाल सकते हैं, सोडियम कितने हैं, दो, सल्फर कितने हैं, दो, ऑक्सीजन कितने हैं, तीन। तो N A two S two O three is the formula of sodium thiosulphate. इसी मॉलिक्यूलर फॉर्मूले से अगर हम लोग मॉलिक्यूलर वेट निकालें तो हमें प्राप्त होता है 248.2 ग्राम पर मोल। और इसकी जो कैटेगरी है वो antidote, और उसमें भी स्पेसिफिकली हम बात करें तो साइनाइड पॉइजनिंग के लिए antidote के रूप में sodium Thiosulphate का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं मेथड ऑफ मेथड ऑफ preparation की, तो sodium Thiosulphate जो है वो हम लोग सोडियम कार्बोनेट और सल्फर डाइऑक्साइड के से के साथ रिएक्शन करके स्टार्ट करेंगे सोडियम बाइसल्फाइड बना करके, और ये तीन स्टेप में सोडियम बाइसल्फाइड से सोडियम सल्फाइड होते हुए सोडियम Thiosulphate जो है वो बनेगा, वो कुछ इस प्रकार से है। सबसे पहले हमको लेना होगा सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट और दो मोल हम क्या लेंगे, सल्फर डाइऑक्साइड और एक मोल वाटर। अब देखिए क्या होगा यहाँ पर, सबसे पहले सोडियम कार्बोनेट से यहाँ से क्या निकलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड। जब हम इसे गर्म करते हैं ज़्यादातर जगहों पर ऐसे ही कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है, तो यहाँ पर भी निकलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा। नाउ इस कार्बन डाइऑक्साइड के निकलने के बाद जो भी कुछ है वो सब कुछ हमको एक साथ लिखना है। एक सोडियम मॉलिक्यूल, एक एस ओ टू और यहाँ से जो कि हाइड्रोजन है वहाँ से एक हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन जो है वो किसको मिलेगा, हमारे सल्फर को। तो ये बनाएगा क्या, एस ओ थ्री, और इसके साथ क्या बनाएगा, हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन लेना है और क्या लेना है, एक हमें सोडियम लेना है। और इसी तरीके से दूसरा, फिर से दूसरा सोडियम, यहाँ से निकलने वाला दूसरा आ, क्या नाम है, हाइड्रोजन, एक एस ओ टू और यहाँ से जो एक ऑक्सीजन बचा था वो, ये सब कुछ जुड़ करके क्या बनाएंगे फिर से N A H S O three, यानी कि ये कितने मोल बनेंगे हमारे लिए, दो मोल। तो दो मोल हमें सोडियम बाइसल्फाइड जो है वो प्राप्त होगा। अब ये जो दो मोल सोडियम सल्फाइड प्राप्त हुआ है पहले स्टेप में, इसको हम लेकर के जाएंगे और फिर से इसकी रिएक्शन कराएंगे किसके साथ, सोडियम कार्बोनेट के साथ इन द सेकेंड स्टेप. तो सेकेंड स्टेप में जब हम इसकी रिएक्शन करते हैं तो दो मोल हम क्या लेंगे, सोडियम बाइसल्फाइड, और इसके साथ हम लेंगे फिर से सोडियम कार्बोनेट। और जब हम इन दोनों की रिएक्शन एक बार फिर से करेंगे तो देखिए क्या होगा, यहाँ से फिर से एक बार क्या निकलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड, तो हम लोग इसे निकाल देते हैं, सी ओ टू एक बार फिर से निकल जाएगी, और इसके साथ ही साथ जो यहाँ पे ऑक्सीजन है वो इस मो, एक मोल से हाइड्रोजन और दूसरे मोल से हाइड्रोजन, यानी दो हाइड्रोजन और यहाँ का एक ऑक्सीजन, ये फिर से क्या बनाएगा हमारे लिए, पानी बनाएगा। पानी यहाँ से क्या हो जाएगा, निकल जाएगा। और जो भी कुछ बचा है उसको अब आप एक साथ उठा करके लिख दीजिए। ये क्या बचेगा, Na2, देखिए यहाँ पे Na2 बचा हुआ है, <coughs> Na2SO3, ठीक। और ये इसी तरीके से दो और सोडियम बचे हुए थे और एक और SO3 है क्योंकि दूसरा मोल भी था, तो ये कितने बनेंगे, ये भी कितने बनेंगे हमारे लिए, दो मोल। तो दो मोल हमें सोडियम सल्फाइड जो है प्राप्त होगा। Na2SO3 को हम क्या बोलते हैं, सोडियम सल्फाइड। अब थर्ड स्टेप में इस सोडियम सल्फाइड जो अभी हमें प्राप्त हुआ है सेकेंड स्टेप में, इसकी रिएक्शन हम किसके साथ कराएंगे, पाउडर्ड सल्फर के साथ। तो ये जो सल्फर है वो क्या करेगा, इसमें जुड़ जाएगा और हमें क्या प्राप्त होगा, Sodium Thiosulphate. जो ये ऑक्सीजन है वो क्या करेगा, वो सॉरी सल्फर जो है वो क्या करेगा, डबल बॉन्ड बनाएगा इस दूसरे सल्फर के साथ और हमें क्या प्राप्त होगा, जैसा अभी हमने सेक्शन देखा था, हमें प्राप्त हो जाएगा Na2S, पहले एक था, एक सल्फर और जुड़ गया तो S2O3 और हमें क्या प्राप्त हुआ, Sodium Thiosulphate. तो ये है method of preparation of sodium thiosulphate. एक और मेथड है जिसमें हम लोग सोडियम हाइड्रोसल्फाइड की रिएक्शन करा सकते हैं सोडियम बाइसल्फाइड के साथ। This is sodium hydrosulphide, NaHS is known as sodium hydrosulphide. तो इन दोनों जगहों से, यानी कि सोडियम हाइड्रोसल्फाइड से भी हाइड्रोजन निकलेगा और सोडियम बाइसल्फाइड से भी एक हाइड्रोजन निकलेगा। तो यहाँ पे क्या निकलेगी, हाइड्रोजन गैस, ठीक। हाइड्रोजन गैस को यहाँ से निकाल दीजिए, बाकी सबको जोड़ दीजिए, Na2, ठीक है, S2O3 यहाँ पे बचा, जो कि क्या है, Sodium Thiosulphate. तो Sodium Thiosulphate बनाने का ये भी एक आसान तरीका है, इससे भी आप इसकी preparation कर सकते हैं। अब बात करते हैं Properties की। तो जो कलर है इसका वो कलरलेस है, यानी इसमें कोई कलर नहीं होता। ऑर्डर की बात करें तो इसमें कोई ऑर्डर नहीं होता, इसलिए ऑर्डरलेस बोल सकते हैं। टेस्ट यहाँ पे है, टेस्ट सलाइन टेस्ट है इसका, जैसे सॉल्ट का टेस्ट होता है वैसा। स्टेट की बात करें तो ये क्रिस्टल्स के फॉर्म में, क्रिस्टलाइन पाउडर के फॉर्म में या कोर्स पाउडर के फॉर्म में जो है वो प्राप्त किए जा सकते हैं। सॉल्युबिलिटी की बात करें तो वाटर में सॉल्युबल है बट प्रैक्टिकली इनसॉल्युबल है कहाँ पे, अल्कोहल्स में। डाइलिक्विसेंट होता है इसका नेचर। जब हम इसे मॉइस्चर कंटेनिंग में रखते हैं, अगर हम इसके एग्जैक्टली फार्मूला की बात करें तो it is hydrating जो फार्मूला इसका बनता है वो होता है Na2S2O3.5H2O, यानी कि पानी को एब्जॉर्ब करने की प्रॉपर्टी या बाइंड करने की प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए डाइलिक्विसेंट बोलते हैं इसको, जब हम लोग मॉइस्चर कंटेंट में रखेंगे। और अगर इसको ड्राई फॉर्म में रखते हैं तो ये एफ्लोरेसेंट जैसा कि सोप जैसी सोपी स्ट्रक्चर में जो है ये हमें प्राप्त होता है। अब बात करते हैं इसके स्टैंडर्ड की। तो ये जो हमारा Sodium Thiosulphate है ये, अ, जब भी स्टैंडर्ड की बात करेंगे इसकी तो नॉट लेस देन 99% और not more than 101% of sodium thiosulphate ये इसका होना चाहिए। जब भी इसका फार्मूला हो तो यहाँ पर sodium by sorry sodium sulphate जो है, Sodium Thiosulphate जो है वो 99% से कम और 101% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसे की बात करें तो इसका जो प्रिंसिपल है वो आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन पे ही होता है, क्योंकि आप लोग को पता है जब भी हम लोग रेडॉक्स टाइट्रेशन में आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन पढ़ते हैं तो Sodium Thiosulphate जो है इटसेल्फ टाइट्रेंट वो यूज़ होता है। ज़्यादातर कंपाउंड जो भी हम लोगों ने पिछले पढ़े हैं वहाँ पे भी हम लोगों ने देखा था कि इसका टाइट्रेशन करने के लिए हमको Sodium Thiosulphate की एज अ टाइट्रेंट वहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं, तो इसलिए इसका भी टाइट्रेशन हम लोग आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन के द्वारा कर सकते हैं। Sodium Thiosulphate को हमको 0.8 ग्राम लेना है, 30 एम एल उसमें क्या डालेंगे हम लोग, वाटर डालेंगे और 0.1 नॉर्मल आयोडीन सोल्यूशन के साथ इसका टाइट्रेशन करेंगे और इसमें स्टार्च एज एन इंडिकेटर हम लोग लेंगे और जब कलर चला जाएगा आयोडीन का तो हम समझ जाएंगे कि एंड पॉइंट आ गया है। ठीक है, सेम प्रिंसिपल से हम लोग किसी भी कंपाउंड में आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन का प्रयोग करते हैं। इंडिकेटर यहाँ पे हम लोग स्टार्च लेंगे और जो इक्विवेलेंट फैक्टर है वो है जितना भी mole of sorry M L of 0.1 normal iodine use हो रहा है it is equivalent to 0.02482 grams of sodium thiosulphate. Now अब इसके uses की बात करते हैं तो जैसा भी हमने इसकी कैटेगरी में देखा था कि ये एक antidote है जो कि साइनाइड पॉइजनिंग, खास करके साइनाइड पॉइजनिंग में हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। तो और दूसरी चीज़ जो है कि ये, अ, जो स्किन की, स्किन में जो पैरासिटिक इन्फेक्शंस होते हैं लाइक, लाइक डर्मेटोफाइटोसिस, इस सब ऐसी कंडीशंस में भी जो है हम इनका प्रयोग Sodium Thiosulphate का करते हैं for the treatment of skin parasitic infections. Now ये एक एंटीऑक्सीडेंट के तरीके से यूज़ होता है, तो इसलिए हम लोग इसको एंटीऑक्सीडेंट एजेंट के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। अभी अभी मैंने आपको बताया कि ये आयोडोमेट्रिक टाइट्रेशन या रेडॉक्स टाइट्रेशन में एज अ टाइट्रेंट यूज़ किया जाता है टू डिटेक्टिंग द या to performing the assay of different compounds. और साथ ही साथ एक काम इसका और है, ये फोटोग्राफी में यूज़ किया जाता है for the fixing of the photographic films. Photographic films को फि-, को फिक्स करने के काम में भी Sodium Thiosulphate जो है वो हमारा आता है। तो ये था आज का हमारा टॉपिक Sodium Thiosulphate. और इसी के साथ, अ, मुझे बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि हमने अपने चैनल पे करीब 500, आज 500, ये it is fifth hundred video on our channel, तो हमने पाँच, 500 वीडियो अपलोड कर दिए हैं, जो कि आप लोगों के सपोर्ट के बिना बिल्कुल भी, अ, पॉसिबल नहीं था। आप अपना सपोर्ट हमें बनाए रखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स में चैनल के बारे में आप शेयर भी कर सकते हैं और आपके जो भी प्रश्न हो आप उनसे कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं आंसर करने की कोशिश करूँगा। और, अ, क्योंकि ये 500वां वीडियो है तो इसके बाद भी हम आगे जारी करना चाहेंगे और आपका सपोर्ट चाहिए ताकि हम जो है, अ, इसी तरीके से अपनी मेहनत जो है वो कर सकें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।